भारतिय सेना में शामिल होकर देश की सेवा करने का सपना देखने वाला रविंदर सिंग नेगी भले ही अपने सपने पूरा नहीं कर पाया हो लेकिन आज चमोली के सैक्रों युवाओं के सपने पूरा कर रहा है चमोली जीले के पाप प्रियाना गउंके रहने वाले 24 वरसी रविंदर पहार के हर युवा की तरह भारतिय सेना में भारति होकर देश की सेवा करना चाहते थे लेकिन अपने प्रियासों में वह विफल रहे रभिंदर इसे निरास नहीं हुए बलकि अपनी अस्वफलता को ही अपनी ताकत बना लिया सेना में जाने की ख्षा रखने वाले गउं के युवाओं को निसुल्क फिजिकल ट्रेनिंग देनी शुरू की रिंकू के सानिद में ट्रेनिंग करने वाले दर्जनों युवा आज सेना में भरती होकर देश की सिमाओं की रक्षा कर रहे हैं अब लोग उन्हें प्यार से रिंकू बुलाते हैं रिंकू बताते हैं कि वो एक गरी परिवार से आते हैं ट्रेनिंग के दोडान खाने पीने के साथ ही अलग-अलग मद में हजारों रुपे प्रतिमा खर्च करने परते हैं आर्तिक संकट से जूज रहे पाहार के जवाओं के लिए यह एक बरी चुनोती है इसलिए हमने ताय किया कि ऐसे गरीब चात्रों को जो सेना में भरती होकर देश की सेवा करना चाते हैं उनको हम निशुल्क प्रसिछन देंगे आज उनके कई चात्र भारते सेना में अलग-अलग जगा पर देश की सेवा करने हैं कई बच्चे अगनी बीर में भी भरती हो चुके हैं रिंकू से टेनिंग ले रहे संदीब जोसी बताते हैं उनके घर की स्थितियां ऐसी नहीं है कि पढ़ाय के सासा टेनिंग का भी खर्चा उठा पाए रिंकू सिंग ने निसुलक टेनिंग देकर उनकी समस्या का समधान किया है इसमें कोई संदे नहीं कि रिंकू सिंग द्वारा सुरू कियेगे इस सरानिय पहल से पहार के गरीब शात्रों के भविश्ट को आज एक नई दिशा मिल रही है झाल